Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 13 मार्च 2020 के current affairs की हम बात करते हैं। साथियों, Daily Current Affairs GK आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल UV Competition Subscribe नहीं किया है तो UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। यह हमारा current affairs GK है। यह आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के टाइप में मिलेगा और इसके साथ ही साथ इसका एक्सप्लेनेशन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के द्वारा मिलेगा। साथियों, इसके अलावा यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी ऐप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का current affairs GK क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। निम्नलिखित में से कौन गायिका अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर इंटरनेट पर सबसे ज्यादा खोजी जाने वाली महिला बनी है? Option A Shreya Ghoshal, option B Taylor Swift, option C Lata Mangeshkar, option D Shakira. साथियों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो कि 8 मार्च को मनाया जाता है, 8 मार्च 2020 को गायिका टेलर स्विफ्ट को गूगल सर्च इंजन पर सबसे अधिक खोजा गया है। तो इसका राइट आंसर है option B Taylor Swift. Google ने इसके साथ अन्य विषयों जैसे खेल, हास्य, उपन्यासकार की भी रैंकिंग जारी की है और गूगल पर साल 2020 में सर्वाधिक खोजे जाने वाली महिलाओं में म्यूजिक में टेलर स्विफ्ट, स्पोर्ट्स यानी कि खेल में सेरेना विलियम्स, कॉमेडी में अक्वाफिना तथा नॉवेलिस्टमेंट में टोनी मॉरिसन है। क्वेश्चन संख्या सेकंड, किस राज्य की सरकार ने आगामी स्थानीय निकाय चुनावों में धन और शराब के इस्तेमाल पर रोक लगाकर स्वच्छ और स्वस्थ चुनाव कराने के लिए निगाह ऐप लॉन्च की है? Option A Rajasthan, option B Assam, option C Andhra Pradesh और ऑप्शन डी मेघालय। दोस्तों, अभी हाल ही में स्थानीय निकाय चुनाव में धन और शराब के इस्तेमाल पर रोक लगाने और स्वच्छ और स्वस्थ चुनाव कराने के लिए आंध्र प्रदेश सरकार ने निगाह ऐप लॉन्च किया है। Option C is right answer, Andhra Pradesh. जो ये ऐप है निगाह ऐप, यह ऐप चुनाव के दौरान पैसे और शराब के वितरण की तस्वीरें और वीडियो के साथ-साथ अन्य कोई गतिविधि जिससे आदर्श चुनाव आचार संहिता मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन किया जा रहा है, ऐसी शिकायतें दर्ज की जा सकती है। इसके अलावा इस ऐप के माध्यम से आने वाली सभी शिकायतें अपने आप ही केंद्रीय नियंत्रण कक्ष में पहुंच जाएंगी और जिसे सूचना संबंधित अधिकारियों के साथ साझा किया जाएगा और इसके द्वारा mode, model code of conduct यानी कि आदर्श चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन का जो दोषी पाया जाएगा उसे सजा दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थ्री, निम्नलिखित में से किसे डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी डीआईए का नया महानिदेशक एवं इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ इंटेलिजेंस का डिप्टी चीफ बनाया गया है? Option A lieutenant general K J S Dhillon, option B general Bipin Rawat, option C general Manoj Mukund Naravane और option D general Vipin Sihag. दोस्तों अभी डीआईए और डीआईसीआईडीएस ऐसे विभाग हैं जो हाल ही में बनाए गए हैं, जो अन्य सैन्य मामलों के विभाग चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के अंतर्गत आते हैं और इसके अंतर्गत नया महानिदेशक एवं deputy chief lieutenant general K J S Dhillon को बनाया गया है। तो option A is right answer, lieutenant general K J S Dhillon. DIA और डीसीआईडीएस पर तीनों सशस्त्र बलों यानी कि सीमा सुरक्षा बल, उसके अलावा वायु मतलब एयरफोर्स और स्थलीय सीमा, थल सीमा और जल सीमा के तकनीकी और मानवीय खुफिया तंत्र का जिम्मा होगा है। डीआईए का गठन 1999 में हुई कारगिल घुसपैठ के बाद 2002 में मंत्रियों के एक समूह की सिफारिश पर किया गया था। डीआईए सभी रक्षा संबंधी खुफिया विभागों के लिए एक नोडल एजेंसी है जो देश को सुरक्षित रखने के लिए उपग्रहों के साथ-साथ तकनीकी रूप से सूचना एकत्र करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फोर, विश्व स्तर पर वर्ल्ड किडनी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 मार्च को, ऑप्शन बी 11 मार्च को, ऑप्शन सी 12 मार्च को, ऑप्शन डी 13 मार्च को। विश्व स्तर पर वर्ल्ड किडनी डे हर साल मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है और इस बार का जो गुरुवार है वह आया है 12 मार्च को। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी 12 मार्च। और वर्ष 2020 के लिए वर्ल्ड किडनी डे, डे की जो थीम थी वह थीम क्या थी? Kidney health for everyone everywhere, from prevention to detection and equitable access to care.
ये जो विषय है ये दुनिया भर में सभी की किडनी को स्वस्थ रखने के प्रयास की आवश्यकताओं पर केंद्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फाइव, उच्चतम न्यायालय ने जय बांग्ला को किस देश का राष्ट्रीय नारा बनाए जाने का आदेश दिया है? Option A Bharat, option B Bangladesh, option C Pakistan, option D Afghanistan. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बांग्लादेश को। यानी कि बांग्लादेश के उच्चतम न्यायालय ने यह आदेश दिया है कि जय बांग्ला को देश का यानी कि बांग्लादेश का राष्ट्रीय नारा घोषित किया जाए। साथ ही साथ कोर्ट ने अधिकारियों को यह निर्देश भी दिया है कि वह सुनिश्चित करे कि शिक्षकों और छात्रों द्वारा असेंबली के बाद इस नारे का उच्चारण किया जाए। जय बांग्ला जो है वो 1971 में पाकिस्तान के खिलाफ हुए स्वतंत्र संघर्ष युद्ध में बांग्लादेश का मुख्य नारा था। 1971 में पाकिस्तान से अलग होकर बांग्लादेश बना था, जो कि एक भारत का अभिन्न हिस्सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, किस सर्च इंजन ने महिलाओं के लिए एक कौशल कार्यक्रम डिजी पिवोट का शुभारंभ किया है? Option A Google India, option B UC browser, option C Yahoo India, option D Opera Mini. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गूगल इंडिया। जो ये कार्यक्रम है इसका उद्देश्य भारत में डिजिटल विज्ञापन और मार्केटिंग पैनोरमा के क्षेत्र में महिलाओं की बराबर भागीदारी सुनिश्चित करना और 200 पेशेवर महिलाओं को फिर से कौशल प्राप्त करने का अवसर प्रदान करना है। इस कौशल कार्यक्रम को संयुक्त रूप से कैरियर पोर्टल सेवा अवतार और Indian school of business ISB के साथ साझेदारी में विकसित किया गया है। यह जो पोर्टल है, यह जो कार्यक्रम डिजी पिवोट जो है, इसका शुभारंभ उन महिलाओं के लिए किया गया है जो कि अपने घरेलू काम की वजह से या बीच में पढ़ाई छोड़ने की वजह से अपने कैरियर की तरफ ध्यान नहीं दे पाती है, कौशल विकास नहीं कर पाती है, उनके लिए ये लागू किया गया है, जिनसे उन महिलाओं को रोजगार, अच्छे रोजगार मिले और अपना कौशल विकास किया जा सके, यानी कि वो कार्य करने में दक्ष हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, किस राज्य में पारंपरिक उत्सव फगली मनाया जाता है? ऑप्शन ए पंजाब में, ऑप्शन बी हरियाणा में, ऑप्शन सी उत्तराखंड में और ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश में। तो फगली जो महोत्सव है वो पारंपरिक उत्सव हिमाचल प्रदेश में किन्नौर जिले के यांगपा गांव में मनाया जाता है। तो option D is right answer, Himachal Pradesh. Phagli महोत्सव की बात की जाए तो यह महोत्सव बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के तौर पर आयोजित किया जाता है। और यह जो त्यौहार है यानी कि फगली महोत्सव जो है, ये सर्दियों के जाने और वसंत मौसम के शुरू होने को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, फोन पे ने अपने ग्राहकों को यूपीआई लेन देन की सुविधा देने के लिए किस निजी क्षेत्र के बैंक के साथ साझेदारी की है? Option A SBI bank, option B ICICI bank, option C HDFC bank, option D Axis bank. दोस्तों, फोन पे ने अपने ग्राहकों को यूपीआई लेन देन की सुविधा देने के लिए आईसीआईसीआई बैंक के साथ साझेदारी की है। यह एक निजी क्षेत्र का बैंक है, इसलिए राइट आंसर है ऑप्शन बी आईसीआईसीआई बैंक। यह जो सुविधा थी यूपीआई की सुविधा, फोन पे ने यस बैंक के साथ ग्राहकों को यह सुविधा मुहैया कराने के लिए हाथ मिलाया था इससे पहले, लेकिन भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्र सरकार द्वारा यस बैंक को अस्थायी बैन लगाने के कारण फोन पे की यह यूपीआई लेन देन सुविधा बाधित हो गई थी, यानी कि रुक गई थी। और भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा 5 मार्च को अस्थायी प्रतिबंध लगाने के बाद लगभग 24 घंटों के लिए इस लोकप्रिय भुगतान ऐप को आउटेज का सामना करना पड़ा था। यस बैंक को अभी हाल ही में डूबते हुए बैंकों में गिना गया था और इसलिए इसको अस्थायी रूप से बंद कर दिया है 5 मार्च को से। और इस बैंक में अधिकतम जो सीमा है वह ग्राहकों को पचास हज़ार से ज़्यादा एक महीने में निकालने की रखी गई है कि पचास हज़ार से ज़्यादा वो लोग निकाल नहीं सकते। वो विभिन्न अवसरों यानी कि आपातकालीन स्थिति में ही पचास हज़ार से ज़्यादा निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 9, विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने आधिकारिक रूप से किस बीमारी को महामारी के रूप में घोषित किया है? Option A dengue, option B malaria, option C chikungunya और ऑप्शन डी कोरोना वायरस। अभी हाल ही में एक नई बीमारी आई है जिसका नाम है कोरोना वायरस, यानी कि कोविड नाइन्टीन नोवेल कोरोना वायरस, जो कि दुनिया भर के 100 से अधिक देशों में फैल चुका है। इसलिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसे महामारी का रूप दिया है। तो इसका राइट आंसर है option D corona virus. Corona virus के बारे में बात की जाए तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार चीन में उत्पन्न हुए इस वायरस को दुनिया भर में एक लाख तेरह हजार से अधिक लोग संक्रमित हैं और लगभग चार हजार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। यह लगभग 100 देशों में फैल चुका है और इसकी शुरुआत चीन से हुई थी। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार महामारी, किसी बीमारी को महामारी तब घोषित किया जाता है जब इस नई बीमारी से दुनिया भर में लोग प्रभावित हो और इससे निपटने के लिए कोई सुविधा उपलब्ध ना हो, यानी कि किसी भी राज्य सरकार या केंद्र सरकार के पास इस बीमारी से निपटने की, किसी भी बीमारी से निपटने की कोई सुविधा नहीं हो या उस बीमारी को दूर करने का कोई समाधान नहीं हो, तो उसको डब्ल्यू एच ओ द्वारा महामारी घोषित कर दिया जाता है।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, निम्नलिखित में से किसे बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्रीज मैगजीन द्वारा कराए गए एक सर्वे के बाद greatest leader of all time, अब तक का सबसे महानतम नेता चुना गया है? Option A Maharaja Shivaji, option B Maharaja Sujan Singh, option C Maharaja Ranjit Singh और ऑप्शन डी महाराजा रतन सिंह। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी महाराजा रणजीत सिंह को, जो कि भारत में सिख साम्राज्य के 19वीं सदी के शासक थे और यह मराठा सरदार शिवाजी के पुत्र थे। महाराजा रणजीत सिंह का नाम यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बामा में इतिहास के असिस्टेंट प्रोफेसर लॉकवुड द्वारा नामित किया गया था, क्योंकि उनके शासनकाल को पंजाब और उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण युग कहा जाता है तथा जिसे सहिष्णुता, स्वाधीनता और सहयोग का आदर्श माना जाता था। इसके अलावा अफ्रीकी स्वतंत्रता सेनानी अमीलकार कैब्रल 25% वोट के साथ दूसरे स्थान पर रहे हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, ये था आज का Current Affairs GK, जो कि आपकी सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यदि आपको हमारे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, साथ ही साथ जो भी आपका क्वेश्चन है, जो भी क्वेरी है और कमेंट जरूर करें, हमारे वीडियोज पर कमेंट करें। आपका एक कमेंट हमें बहुत अच्छा करने के लिए प्रेरित करेगा, इससे अच्छा कर हम कर पाएंगे। और हमारे वीडियोज़ को शेयर करें और साथ ही साथ हमारे इस YouTube चैनल UV Competitions को Subscribe जरूर करें। इसके अलावा हमें अनअकैडमी, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करें। UV Competitions एवरीवेयर यानी कि इंस्टा, फेसबुक और Gmail पर भी आप हमें मेल कर सकते हैं। इस वीडियो का PDF डाउनलोड करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप इसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं और फ्यूचर के लिए उसे अपने पास रख सकते हैं। Thank you so much, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।